नगीना सांसो चंदरशी का राज़ा दिस्व तुमारे साथ हैं बहराईच में हिंसा हुई है क्या कहेंगे अब किसकी वज़े से हुई है हिंसा कब होती है जब कानून विवस्था कमजोर और कानून विवस्था कमजोर की जिम्मेदारी किस पर होती है मेरे पर या मुख्यमं चेती हत्या हुई एक विदायक को मुख्यमंतरी के चहीतों ने थप्पड थपड मार के अप्मानित किया और तमाम तरह से लगातार हिंसा की घटनाय महिलाओं पे बच्चों पे कमजोरों पे दलीतों पे पिफड़ों पे मुसल्मानों पे जारी इस हिंसा की जिम्म्हदारी स सब विदनाएं जिसने गटना को अंजाम दे उस पर सक्त कारवय हों चाहिए साथ-स इस गटना के कारण क्या है किन कारणों की वेसे इसके भी जाच करने चाहिए क्योंकि लगातार लंबे समय से देखा जा रहा है चाहिए गाजयबाद से हो कहीं से हो कि एक वर्ग को उक्सान बारवाई करके जो है अब प्रजेंट टाइम में वहां कानून विवस्ता बाहल करनी चाहिए उनकी जिम्यदार है कल आप लखनों में थे मन गोतम के यहां पर गए आपने कहा कि दलीतों की जो जान है वो दाल से भी मैं इसमें और कुछ एड़ कर देता हूं सिर्फ दलीतो कि सरकार मुझे तो सिंगल की भी नहीं लगती है अभी आप महां पर बाचित करें मेलिया से कह रहा है कि इस्तिफा देदाना चाहिए अगर कोई वेक्ति अपने पदके अनुसार कारिया नहीं कर पा रहा तो उसको नहीं अधिकार कुर्सी पैठने का नैतिकता क्या दार्प इस अंधिया उड़ी तो क्या कानुन वास्ता है पिर मेरे जैसे गरीब के बिटे कि तो कभी भी अत्या हो सकती जो संगर्ज कर रहें उनके साथ तो कुछ भी हो सकता है तो मैं तो आपके से कहूंगा कि सरकारों में अंचा खरी है उन सबी सरकारों को अपना अपना आखलन क जाए सभी पक्सव द्वारा और उत्तर प्रदेश को इस आग में हिंसा के आग में ना जोकने का प्रयास किया जाए मैं ये सभी पार्टियों से कहूंगा कि वह राइंतिक लाब नुकसान को छोड़के प्रदेश की कानून वरस्ता चिरेश की तरफ द्यान दें तो प्रदेश में जो घटना हुई है उसकी भी चंदर शेकर ने जो है अपने करने शब्द में इंदा भी की है टिविनान यूपी के लिए सारंपूर से विकास कपिल